Instagram Ko Facebook Se Kaise Jode 2024 में इस टाइप प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और इंस्टाग्राम अकाउंट को फेसबुक से कैसे जोड़ना है और जोड़ने के बाद अगर आप उसे हटाना चाहते हो फेसबुक और इंस्टाग्राम को एक दूसरे से, तो वो भी आप कैसे कर सकते हो। तो दोनों स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि गाइस इस स्टेप एंड प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है। पहली बात तो गाइस इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों गाइस एक ही कंपनी है, तो यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम और फेसबुक में ऑप्शन मिलता है कि जो भी आप इंस्टाग्राम पर रील्स अपलोड करते हो वो आप अपने फेसबुक अकाउंट पर भी आपका ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएगा। ये बेसिकली आपके अकाउंट के रीच को बढ़ाने में हेल्प करता है, जिससे कि इंस्टाग्राम पर गाइस अलग ऑडियंस है और इंस्टाग्राम से ज़्यादा जो आपको ऑडियंस देखने को मिलेगा वो बेसिकली फेसबुक पर देखने को मिलेगी। तो अगर आप कोई भी रील्स आपके इंस्टाग्राम पर अपलोड होती है तो अगर आप उसे फेसबुक पर भी अपलोड कर दोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, इससे आपका जो ऑडियंस है वो ज़्यादा बढ़ेगा। तो यहाँ पर इसके लिए लेकिन सबसे पहले गाइस आपका जो इंस्टाग्राम और फेसबुक है दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करना होगा। कनेक्ट करने का जो सबसे पहला स्टेप है, आपको आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उसे आपको लॉगिन करके रखना होगा और साथ ही साथ जो आपका फेसबुक अकाउंट है वो भी आपका लॉगिन होना चाहिए। दोनों आपका लॉगिन होगा तो ही एक दूसरे से वो कनेक्ट होगा। अब उसके बाद जो सेकंड स्टेप है, आपको अपना इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको डायरेक्टली अपने इंस्टाग्राम के सेटिंग्स में जाना है, स्क्रॉल करके, एंड यहाँ पर आपको डायरेक्टली स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है। एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शेयरिंग एंड रिमिक्स का, आपको इस पर क्लिक करना है एंड डायरेक्टली आपको नीचे जाना है। नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सी ऐप्स का, where you share your story and post outs of Instagram. तो आपको सी ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फेसबुक का एक ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर टैप करना है एंड डायरेक्टली गाइस आपका यहाँ पर जो फेसबुक अकाउंट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन होगा तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है, डायरेक्टली मैं कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करूँगा एंड उसके बाद ऐड अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो जैसे आप ऐड करोगे गाइस आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो आपका इंस्टाग्राम से ऐड हो जाएगा। तो जैसे आप ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर देखोगे इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों एक दूसरे से कनेक्ट हो चुका है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर यानी कि आप क्या शेयर करना चाहते हैं, कि जब भी आप अगर इंस्टाग्राम पर स्टोरी पोस्ट करोगे तो वो आपका ऑटोमेटिकली फेसबुक पर पोस्ट हो जाएगा अगर आप इस वाले सेटिंग को ऑन करते हो। इसके बाद है स्टोरी पोस्ट, तो अगर आप इंस्टाग्राम पर कोई भी पोस्ट डालते हो तो वो ऑटोमेटिकली आपके फेसबुक पर अपलोड हो जाएगा, अपलोड ऑटोमेटिकली होगा। तो इसके लिए आप इस सेटिंग को ऑन कर सकते हो। उसके बाद है इंस्टाग्राम रील्स, अगर आप यहाँ पर ये सेटिंग को ऑन करते हो तो अगर आप इंस्टाग्राम पर कोई भी रील्स को डालते हो तो वो भी आपका ऑटोमेटिकली फेसबुक पर अपलोड हो जाएगा। इसके लिए ये सेटिंग है। अगर आप ये तीनों सेटिंग को ऑन करते हो तो इससे आप स्टोरी, पोस्ट या रील्स तीनों भी अगर कोई भी आप इंस्टाग्राम पर डालोगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके फेसबुक पर भी अपलोड हो जाएगा। That's is all about. तो ये सिंपल सा सेटिंग आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है। तो ये रहा कनेक्ट करने का प्रोसेस। तो अब बारी है कि Instagram Ko Facebook Se हटाना कैसे, यानी कि दोनों का जो कनेक्शन है उसे आपको कैसे तोड़ना है, डिस्कनेक्ट कैसे करना है। इसके लिए फिर से आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद आपको फिर से जाना है इंस्टाग्राम के सेटिंग्स में।
स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है। यहाँ पर फिर से आपको शेयरिंग एंड रिमिक्स का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको सी ऐप्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब उसके बाद अगर आपका इंस्टाग्राम अगर आपका फेसबुक से कनेक्ट होगा तो आपको ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऐस इस, इस ऑप्शन का मतलब ये होता है कि आपका इंस्टाग्राम फेसबुक से कनेक्टेड है। ओके, तो ये अगर आपका गेट इस तरीके से ब्लू लाइन दिख रहा है और टिक का साइन दिख रहा है, इसका मतलब फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। अगर आपको डिस्कनेक्ट करना है, दोनों को एक दूसरे से हटाना है, लिंक को तोड़ना है, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से आप डायरेक्टली आपका जो इंस्टाग्राम है वो आपका कट हो जाएगा। आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आएगा। ऑप्शन आने के बाद नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट्स का, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपका जो फेसबुक है वो आपका कनेक्टेड है, आपको डायरेक्टली इस रिमूव के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड डायरेक्टली आपका जो फेसबुक है वो आपका इंस्टाग्राम से रिमूव हो जाएगा। आपको रिमूव अकाउंट के ऑप्शन पर टैप करना है एंड कंटिन्यू करना है। Then इसके बाद रिमूव टैप। सो फाइनली आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो आपके इंस्टाग्राम से रिमूव्ड हो गया है। देखिए, you can change your mind, you can re-add this account any time, that's it. तो यहाँ पर देखोगे मेरा इंस्टाग्राम फेसबुक से रिमूव हो चुका है। ये आप कैसे पता कर सकते हो, फिर से आपको इस सेटिंग्स में आना है, सी ऐप्स में, और यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अगर रिमूव होगा तो आपको ऐसा दिखेगा, that's it. So I hope आपको मेथड समझ गया किस तरीके से आपको जोड़ना है और कैसे आपको उसको हटाना है।